Number one burning question जो मैं इंटरनेट पे देखता हूँ b2b sales में is what is B to B sales and what is the difference between B to B and B to C sales. Business to business क्या है? जब एक बिजनेस अपना प्रोडक्ट या सर्विस दूसरे बिजनेस को बेचे, that is called B to B sales. B to C sales क्या है? जब एक बिजनेस अपना प्रोडक्ट या सर्विस किसी इंडिविजुअल को बेचे, उसको बोलते हैं b2c sales. तो ये तो काफ़ी बेसिक लेवल पे डिफरेंस हो गया। फॉर एग्जाम्पल, आप एक एमएनसी में काम कर रहे हो और आप देखते हो कि आपको एक बस सर्विस प्रोवाइडर है जो आपके ऑर्गेनाइजेशन से जिसने टाई अप किया है, डेली सुबह आपको पिकअप देती है, डेली शाम को आपको ड्रॉप देती है। तो ऐसे काफ़ी सारी बसें हैं जो आपके ऑफिस के कंपाउंड में पार्किंग में खड़ी होती है डेली। तो ये जो अग्रीमेंट है, जो बस सर्विस प्रोवाइडर जो एक आउटसोर्स्ड कंपनी है और आपकी ऑर्गेनाइजेशन है, उन दोनों के बीच में जो अग्रीमेंट बनता है, that transaction is a B to B transaction. B to C का एग्जाम्पल क्या है? फॉर एग्जाम्पल, आपको दुबई घूमने जाना है, आपने वेबसाइट पे चेक करा और आपने पता करा कि आपके करीबी में एक ट्रैवल एजेंट है जो आपको बहुत अच्छा डील दे रहा है, आपका वीज़ा भी बना देगा, आपको पैकेज भी कर देगा, टिकटिंग भी कर देगा, सब कुछ कर देगा। तो आप उसको अप्रोच करते हो, आप उसके ऑफिस में जाते हो, वो आप, आपको डील करता है आपके साथ और आपका काम कर देता है। So that transaction is B to C sales, business to customer. ये तो काफ़ी बेसिक लेवल पे डिफरेंसिंग हो गई, लेकिन और भी काफ़ी डिफरेंसेस है B to B and B to C sales में। फॉर एग्जाम्पल, Sales Cycle, और अभी मैं आपको बताऊंगा Sales Cycle क्या होती है, लेकिन b2b sales में Sales Cycle काफ़ी बड़ी होती है, क्योंकि b2b sales काफ़ी कॉम्प्लेक्स होता है, तो उसमें जो Sales Cycle है, जो sales process है, वो काफ़ी लंबी होती है। वो एक ट्रांजैक्शन एक महीने, तीन महीने, छः महीने, एक साल और उससे भी ज़्यादा का हो सकता है। जबकि b2c sales में Sales Cycle काफ़ी छोटी होती है, the transaction period is very short. Point number two, decision makers. अगर आप देखो b2b sales में काफ़ी ज़्यादा डिसीजन मेकर्स इन्वॉल्व होते हैं। कोई भी एक कॉन्ट्रैक्ट जब साइन होता है तो सिग्नेचर तो एक इंसान करता है, लेकिन पीछे ऑफिस में काफ़ी लोग डिस्कशन करते हैं, कुछ इन्फ्लुएंसर्स होते हैं, कुछ डिसीजन मेकर्स होते हैं, कोई राय सिर्फ देता है, कोई अपनी एक्सपर्ट ओपिनियन देता है। तो इतने ज़्यादा लोग डिसाइड करते हैं और उसके बाद में ही आपको एक डिसीजन मिलता है कि आपका जो प्रपोजल है उसका क्या हुआ। वही b2c sales में डिसीजन मेकर शायद आप अकेले हो। फॉर एग्जाम्पल, आपको सेलफोन खरीदना है तो क्या कलर का खरीदना है, क्या प्राइसिंग में खरीदना है, कौन सी ब्रांड का खरीदना है, कब खरीदना है, आपको क्या एक्सेसरीज चाहिए, तो ये डिसीजन मेकर आप खुद हो, आपको किसी से पूछना नहीं है। तो वन सिंगल डिसीजन मेकर हो, आप जाओगे दुकान में, आप, आपने जो पसंद आया आपने खरीद लिया। पॉइंट नंबर थ्री जो डिफरेंस है कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ द बिजनेस। जैसे मैंने अभी बताया b2b sales में क्योंकि ट्रांजैक्शन काफ़ी कॉम्प्लेक्स होते हैं, काफ़ी डिसीजन मेकर्स इन्वॉल्व होते हैं, काफ़ी बैक एंड फोर्थ होती है, क्वेश्चन राउंड्स होते हैं, आपका प्रेजेंटेशन होता है, इमीडिएट क्लोजर नहीं मिलती है, जिसकी वजह से कॉम्प्लेक्सिटी एंड Sales Cycle काफ़ी बड़ी होती है, which is not the case in b2c sales. Complexity नहीं होती है, काफ़ी सिंपल ट्रांजैक्शंस होते हैं। Point number four, the nature of the transactions जो b2b और b2c में होते हैं उसमें एटीट्यूड काफ़ी अलग होता है। फॉर एग्जाम्पल b2b में वो लोग काफ़ी लॉजिकल होते हैं, जो डिसीजन मेकर्स होते हैं वो काफ़ी लॉजिकल होते हैं, वो आपको जो questions पूछते हैं वो काफ़ी लॉजिकल questions पूछते हैं, उसमें रैशनल होता है, प्रैक्टिकलिटी होती है। वो अगर आप एक प्रेजेंटेशन दोगे तो वो आपको बहुत लॉजिकल Questions पूछेंगे, फीडबैक देंगे और आपके साथ प्रोसेस में आगे बढ़ना चाहेंगे टू अंडरस्टैंड कि आप उनको कैसे बेनिफिट कर सकते हो। वही चीज़ अगर आप b2c में अगर देखोगे तो लोग काफ़ी इमोशनल होते हैं, क्योंकि इंडिविजुअल इंसान जुड़ा हुआ होता है डिसीजन मेकिंग में, और काफ़ी बार जैसे मैंने बोला एक ही इंसान होता है तो काफ़ी इमोशनल भी होता है। फॉर एग्जाम्पल आपका मूड ख़राब है, ऑफिस से आप आए, थके हो, हारे हो, लेकिन आपका मूड भी ख़राब है, आपने ऑफिस में काफ़ी चीज़ें सुन ली बॉस की, कस्टमर से, लेकिन आपको लगा नहीं आज मूवी देखने चलते हैं, तो आपने on the spur of the moment आपने डिसाइड करा, आप बुक माई शो में गए और आपने देखी कौन सी मूवी चल रही है, आप इमीडिएटली चले गए सबसे करीबी सिनेमा हॉल में। तो वो एक इमोशनल डिसीजन है, not logical. Second most burning question जो इंटरनेट पे पूछा जाता है is how do you shorten the B to B sales cycle? क्योंकि अभी मैंने बताया कि b2b sales cycle काफ़ी कॉम्प्लेक्स होती है, प्रोसेस ओरिएंटेड होती है, काफ़ी समय लगता है उसको क्लोज करने में। तो लेकिन अब जाहिर सा क्वेश्चन है उसको शॉर्ट कैसे करेंगे? तो उसके पहले मैं आपको इसका सोल्यूशन बताऊं। Sales Cycle क्या होती है? Sales cycle is nothing but the sales process. Her organisation में एक सेट sales process होती है which is a counter to the consumer और द कस्टमर जर्नी। इसका मतलब क्या है? काफ़ी कॉम्प्लेक्स बातें मैंने बोल दी। फॉर एग्जाम्पल हर एक कस्टमर का एक कस्टमर जर्नी होती है। जब से उसको पता चलता है, जब उस, जब से उसको जहन में आता है कि मुझे ये प्रोडक्ट या सर्विस चाहिए, तब से लेके जब वो डिसीजन ले लेते हैं कि हाँ मुझे यही प्रोडक्ट चाहिए या यही सर्विस चाहिए, तो एक जर्नी होती है। तो वो जर्नी स्टार्ट टू एंड के बीच में हम एज ए ऑर्गेनाइजेशन क्या करते हैं उस कस्टमर को लेके उन stages of their journey में, उसको बोलते हैं हम Sales Cycle. तो कस्टमर जर्नी फॉर एग्जांपल जो स्टैंडर्ड मॉडल है which is called the AIDA model, तो आइडा मॉडल को उसमें हम क्या क्या करेंगे, ए में हम क्या करेंगे, आई में क्या करेंगे, डी में करे, क्या करेंगे और ए में हम क्या करेंगे। तो ये जो चार मॉडल है जो जिसकी फोटो आप अभी आप देख रहे हो, तो इस अलग-अलग stages में कंपनीज का रिस्पॉन्स क्या है, that is nothing but the sales cycle. तो कुछ कंपनीज में काफ़ी सिंपल sales process होती है, लीड जब से आती है, लीड कैप्चर होती है, तब से लेके लीड जब कन्वर्जन में चली जाती है या कन्वर्ट हो जाती है, बैंक में पैसा आ जाता है और वो प्रोसेस तब वो क्लोज हो जाती है। तो कुछ कंपनीज में शॉर्ट होता है, कुछ कंपनीज में बड़ा होता है। ये हो गया Sales Cycle. अब जाहिर सी बात है कि Sales Cycle को हम शॉर्टन कैसे करें, तो Sales Cycle को शॉर्ट करने का कोई मैजिक फॉर्मूला नहीं है। ये पहली बात तो कंट्री टू कंट्री है, प्रोडक्ट टू प्रोडक्ट है, सर्विस टू सर्विस है, इंडस्ट्री टू इंडस्ट्री है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप एयरलाइन इंडस्ट्री में हो, आप अगर प्लेन बेच रहे हो, फॉर एग्जाम्पल प्राइवेट जेट बेच रहे हो या प्राइवेट जेट की सर्विसेज बेच रहे हो, तो ऑब्वियसली आपका क्लाइंटेल अलग होगा, आपका प्रोडक्ट अलग है, आपकी सर्विस अलग है, तो आपका Sales Cycle भी वैसा होगा। और वही अगर आप एक छोटा मोटा कोई लैपटॉप बेच रहे हो अगर, या अगर आप सेलफोन बेच रहे हो, कॉर्पोरेट sales में हो, b2b में आप सेलफोन बेच रहे हो, सौ हज़ार दो हज़ार सेलफोन्स अगर एक बार में बेचते हो, तो आपकी Sales Cycle जो है वो अलग होगी। लेकिन शॉर्टन करने का इसका सिंपल तरीका ये है कि जितने कम stages रखो उतना ज़्यादा अच्छा है। और ये डिसीजन आप नहीं लोगे, ये आपकी कंपनी लेगी कि Sales Cycle को कितना शॉर्ट रखना है। आप उसको शॉर्टन कैसे कर सकते हो अपनी तरफ से? हर स्टेज में कस्टमर को आप एंगेज रखो। तो लीड आपने कैप्चर कर ली, अवेयरनेस के लिए आप क्या कर रहे हो? आप उसको ईमेल भेज रहे हो, आप प्रेजेंटेशन भेज रहे हो, आप कुछ अपनी क्लिप्स भेज रहे हो, आप अपना प्रोडक्ट का वीडियो दिखा रहे हो। इंटरेस्ट स्टेज में क्या होगा, आप बताओगे उनको कि मेरे देखो प्रीवियस कस्टमर्स ये रहे हैं, ये मेरे रिव्यूज़ रहे हैं, या तो आप किसी से बात करवा दोगे, किसी का आप टेस्टिमोनियल दिखा दोगे। डिज़ायर आप कैसे पैदा करोगे? डिज़ायर में फॉर एग्जांपल आप उनको ये बताओगे कि नीड गैप काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी बार कस्टमर को पता नहीं चलता कि उनको प्रोडक्ट या सर्विस चाहिए, आपको एक नीड गैप क्रिएट करनी होती है। तो आप डिज़ायर कैसे बढ़ाओगे कस्टमर का आपके प्रोडक्ट या सर्विस को लेकर। और लास्ट में एक्शन स्टेज में, which is A I D A का लास्ट पार्ट, एक्शन स्टेज में आप क्या चीज़ें करोगे जिससे वो कस्टमर इवेंचुअली कन्वर्ट हो जाए। तो आप जित ये चारों को, ये चारों स्टेजेस है उसमें आप जो जो करोगे और आप एक एक पॉइंट ही करोगे, अगर उसको जितना कम रखोगे, कि जितना टाइट रखोगे अगर आप, और कस्टमर को केटर करते जाओगे, तो आपकी Sales Cycle की जो प्रोसेस है वो शॉर्टन तो नहीं होगी, लेकिन आपका जो, जो कन्वर्जन पीरियड है वो काफ़ी शॉर्ट हो जाएगा। तो Sales Cycle टू आंसर अपने आप शॉर्टन नहीं होती है। जो भी आपको बोलता है कि Sales Cycle शॉर्ट हो जाती, मैं जानना, मैं जानता हूँ कि आप क्या क्वेश्चन पूछ रहे हो, लेकिन Sales Cycle वैसे शॉर्ट नहीं होती। हाँ, आप एक लीड को कन्वर्जन में फटाफट ले जा सकते हो if you understand your sales cycle and the customer needs better, और आप दोनों की शादी करवा दो, कस्टमर की जो नीड्स है और आपकी जो sales process है, उनका दोनों का जब मिलन होता है तो अपने आप Sales Cycle शॉर्टन हो जाती है और लीड की कन्वर्जन हो जाती है। Third most burning question, how do you build customer relationship after B to B sales. इसमें दो पार्ट है, या तो आप बात कर रहे हो b2b sales में आफ्टर Sales Service की, जहां पे आपने प्रोडक्ट या सर्विस बेच दिया, उसके बाद में आफ्टर Sales Service कैसे दोगे, या पॉइंट नंबर टू, आप ये बोलना चाहते हो कि भाई मेरे पास ये कस्टमर तो सेम है, एक बार मैंने बेच दिया, अब मैं Relationship कैसे बनाऊं ताकि मेरा रिपीट कस्टमर बन सके। ये दोनों सिनारियो के मैं आपको आंसर इस क्वेश्चन में दूंगा। पॉइंट नंबर वन ये है कि after sale service, for example मैंने एक मारुति गाड़ी खरीदी, मारुति बलेनो मैंने खरीद ली। अब आता है असली काम आफ्टर Sales Service का। सर्विस नेटवर्क कैसा है, डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क कैसा है, क्या जब मैं कस्टमर केयर में फ़ोन करता हूँ तो वो मेरा फ़ोन रिसीव करते हैं, मुझे एक सोल्यूशन प्रोवाइड करते हैं। अगर आप कस्टमर सर्विस या सपोर्ट फंक्शन में हो तो आपको मेक श्योर करना है कि जितने भी टच पॉइंट्स हैं आप उन सारों को कवर करो हर एक कस्टमर के साथ जिसका एक कन्वर्जन हो चुका है आपकी कंपनी के साथ। तो दूसरा पॉइंट तो ये हो गया कि आपने एक प्रोडक्ट या सर्विस तो आपने बेच दिया कस्टमर को, लेकिन आपको लॉन्ग टर्म Relationship बनानी है, क्योंकि आपके पास यही कस्टमर्स है जिससे आपको बार-बार बिजनेस लाना है। These are your repeat customers. आपको एक पोर्टफोलियो दे दिया गया है, फॉर एग्जांपल 50, 70 और 100 अकाउंट्स का, जिसको हम अकाउंट्स बोलते हैं, बेसिकली ये कस्टमर्स है।
और आपको इन्हीं कस्टमर से बिजनेस लाना है, तो आपको डेफिनेटली Relationship बिल्ड करनी पड़ेगी, अदरवाइज आपको रिपीट बिजनेस नहीं मिलेगा। तो इसके लिए आप क्या करोगे, तो ये पूरा एक अकाउंट मैनेजमेंट का पूरा एक, एक फाउंडेशन आ जाता है। मैंने एक कोर्स बनाया अकाउंट मैनेजमेंट के ऊपर में, जहाँ पे मैं सारी टेक्निक्स शेयर करता हूँ जो मैंने अपने करियर में इस्तेमाल की है। तो डेफिनेटली ये लिंक में जाइए जो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रहा हूँ, और वो एक घंटे का कोर्स है, उसको लीजिए, शायद आपकी हेल्प हो जाए। कुछ टेक्निक्स हैं जो for example account mapping. Account mapping क्या होता है, आप किसी कस्टमर को पूरा मैप आउट कर लो, उसमें कितने डिविजन्स हैं, कितने वर्टिकल्स हैं, कितने डिविजन्स में कितने डिसीजन मेकर्स हैं, कितने सब वर्टिकल्स हैं, उसमें किसका क्या होता है, कौन क्या करता है, कौन क्या डिसीजंस बनाता है, कौन किसको रिपोर्ट करता है, ये पूरा इसको बोलते हैं अकाउंट मैपिंग। तो जब आप अकाउंट मैपिंग करते हो और सबको रीच आउट करते हो एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन में, और एक Relationship वैसे बिल्ड होती है, क्योंकि फिर लोग आपको आइडेंटिफाई करना शुरू कर देते हैं, आपके प्रोडक्ट या सर्विस से आपको लिंक करना शुरू कर देते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर दूसरी बार किसी को अगर होटल बुक करना होगा, आप फॉर एग्जांपल एक एमएनसी में काम कर रहे हो और आपको एक होटल बुक करना है अपनी मीटिंग के लिए, तो इमीडिएटली एक रिकॉल जाता है, अरे इस होटल में मुझे मीटिंग बुक करनी है, इस बंदे से कॉल किया जाए क्योंकि ये हमारा रेगुलर हमारे ऑफिस में आता है, सबको जानता है ये, एक काम करते हैं इसको बिजनेस देते हैं। तो Relationship वैसे बनती है। फोर्थ मोस्ट burning question क्या है, how do you build a B to B sales team? यह मैं आपको अपने निजी एक्सपीरियंस से बताऊंगा as a B to B sales person जिसने चौदह साल इस इंडस्ट्री में दे दिए हैं। Point number one, have a unified approach. इसका मतलब क्या है, एक स्टैंडर्ड होना चाहिए आपकी Tricks ऑफ द ट्रेड का, हर कंपनी में होता है। आप क्या कर सकते हो और आप अपने एम्प्लॉयज़ को कितना एम्पावर करते हो कि वो कस्टमर के लिए कुछ कर जाए। फॉर एग्जाम्पल, क्या आपका team member up to five percent, up to ten percent discount दे सकता है ऑन द स्पॉट आपके कस्टमर्स को? क्या वो चीज़ें बियॉन्ड द ड्यूटी कर सकता है कस्टमर्स के लिए बिना किसी से पूछे? एम्पावर आप कितना करते हो? या तो कुछ Tricks ऑफ द ट्रेड है, फॉर एग्जाम्पल क्या आपका जो फर्स्ट प्रपोजल है जो कस्टमर को जाता है वो जानबूझ के थोड़ा इन्फ्लेट करके जाता है, फिर दो दिन के अंदर में आप बोल दोगे कि नहीं ये मैं आपके लिए अलग से कुछ करके दे रहा हूँ। तो ये मैं एग्जांपल दे रहा हूँ किसी ट्रिक का, लेकिन कोई भी ट्रिक हो सकती है। बट द पॉइंट इज कि एक यूनिफाइड, एक स्टैंडर्ड अप्रोच होना चाहिए जो सारे एम्प्लॉयज़ को sales टीम में पता होना चाहिए, और इस अप्रोच से जो b2b sales team है काफ़ी तगड़ी बनती है। Point number two, collaborate with cross functional teams. इसका क्या मतलब है? बहुत बार ऐसा होता है कि हम फॉर एग्जांपल जो b2b sales में होते हैं तो हमारा जो वर्टिकल है sales में, और भी जो sales में वर्टिकल्स होते हैं उनके साथ कितना हमारा कोलैबोरेशन है। पॉइंट नंबर ये वन हो गया, ए हो गया। पॉइंट बी क्या हो गया इसमें कि आपकी जो कुछ टीम्स होती है जो रिमोट होती है, फॉर एग्जांपल आप जिस वर्टिकल में हो b2b sales में, हो सकता है दूसरे सिटीज़ में भी एक टीम हो, हो सकता है दूसरे कंट्रीज में भी एक टीम हो आपकी। आप कितना कोलैबोरेट करते हो, कितना उनको, उनके साथ सिनर्जाइज करते हो। जितना आप सिनर्जाइज करोगे क्रॉस फंक्शनल टीम्स के साथ में sales में, और cross continent, cross city, inter city, जितना भी आप कोलैबोरेट करोगे उतनी ज़्यादा आपकी sales टीम स्ट्रांग होगी। Point number three, trust and transparency. बहुत बार ऐसे हो जाता है कि कंपनीज अपने सारे sales रेप्स के साथ सारी इंफॉर्मेशन शेयर नहीं करती।
कुछ इन्फॉर्मेशन सिर्फ लीडर्स के लिए रखती है। फॉर एग्जांपल, कुछ ऐसे क्रिटिकल रिपोर्ट्स होते हैं जो सारी टीम के साथ शेयर नहीं किए जाते। ऐसा ना करें, आप अपने रिपोर्ट्स सबके साथ शेयर करें। सबको पता चलना चाहिए कंपनी में क्या हो रहा है, क्या स्ट्रैटेजीज है, कितना रेवेन्यू आया, कितना टारगेट था, कितना बाकी है, मार्केट इंटेलिजेंस क्या है। तो जितनी ज़्यादा आप Transparency इंटरनली रखोगे उतनी ज़्यादा Trust इंटरनली बिल्ड होगी और वो कस्टमर इंटरेक्शन में काफ़ी रिफ्लेक्ट भी होगा। आप जब कस्टमर से बात करोगे तो ऑब्वियसली वो Trust एंड Transparency सामने वाले को भी दिखेगी, और जब वो ऐसा होगा तो वो कॉन्फिडेंस जो कस्टमर है उसके मन में बढ़ेगा आपके प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को लेके, आपको लेकर, जिससे आपकी टीम तो स्ट्रांग होगी ही, वो लीड भी जल्दी कन्वर्ट हो जाएगी। पॉइंट नंबर फोर, ये काफ़ी फेवरेट पॉइंट भी है मेरा, everyone is in sales. हर इंसान sales के अंदर है। तो ऐसा नहीं कि जो b2b sales में काम करते हैं या b2b sales में काम करते हैं वही बेचने की जिम्मेदारी लेंगे, ऐसा नहीं है। वो तो लेंगे ही, उन पे स्ट्रेस है, उन पे प्रेशर है नंबर्स करने का, वो करेंगे। लेकिन everyone is in sales. Finance वाला भी sales में, एडमिन वाला भी sales में, ऑपरेशंस वाला भी sales में। हर इंसान को, हर एसोसिएट को जब भी अपॉर्चुनिटी मिले उनको सारे टच पॉइंट्स कस्टमर्स के पता होने चाहिए। उनको पता होना चाहिए क्या ऑफर्स रनिंग में है, क्या डिस्काउंट्स चल रहे हैं, कंपटीशन क्या कर रहा है, मार्केट ट्रेंड क्या है। अगर ये सब इंसान को पता चलना शुरू हो जाए, जो कंपनी में काम करते हैं सारे एसोसिएट्स को पता होना शुरू हो जाए, तो ये एक Unified Approach की वजह से sales team काफ़ी स्ट्रांग होती है और एक काफ़ी स्ट्रांग मैसेज कम्युनिकेशन कस्टमर्स को भी जाता है। तो इसमें सबसे बड़ा एडवांटेज पता है क्या आपको? अपसेलिंग होती है। पॉइंट नंबर फाइव, फ्लेक्सिबिलिटी। थोड़ा फ्लेक्सिबल बने। अगर आप sales में हो तो आपको कस्टमर को केटर करना है, आप इतने रिजिड ना हो जाओ अपनी Unified Approach के साथ, अपने रूल्स एंड रेगुलेशन के साथ, अपनी प्रोसेस के साथ, कि आप कस्टमर को ये बोल दो कि भाई ये मेरी पॉलिसी है, हम ये नहीं करते हैं, और ये डेफिनेटली ना बोलो। उससे क्या होता है, एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग नेगेटिव एक वाइब जाती है, काफ़ी लोग रूड मान लेते हैं, काफ़ी कस्टमर्स को कोई रूड लगता है जब आप बोल देते हो कि ये कंपनी पॉलिसी नहीं है। वो पॉलिसी को आप अपने ऑर्गेनाइजेशन तक ही सीमित रखें, थोड़ा फ्लेक्सिबिलिटी दिखाइए। आप अगर कुछ भी कर सकते हो कस्टमर के लिए जो बियॉन्ड है आपकी किताबों के, तो वो डेफिनेटली करें, जिससे आपकी sales team काफ़ी स्ट्रांग होगी, क्योंकि आप वो कॉन्फिडेंस इंस्टिल करते हो अपने आप के अंदर और आपको पता है कि आपका जो कम्युनिकेशन जाता है कस्टमर को वो काफ़ी क्लियर जाता है। फिफ्थ मोस्ट burning question क्या है? How do you know if B to B tech sales is for you? अभी मैंने कुछ देर पहले आपको क्या बताया कि b2b कस्टमर्स जो होते हैं लॉजिकल होते हैं और उनकी sales process काफ़ी कॉम्प्लेक्स होती है। तो उसका मतलब क्या है, अगर आप टेक sales में हो या आप नॉन टेक sales में हो, इवेंचुअली आपको b2b sales जब आप कर रहे हो, तो अगर आप b2b में टेक में भी हो तो कस्टमर को क्या चाहिए? कस्टमर को चाहिए कि आप टेक को कितना सिंप्लीफाइड करके उनको ये बताते हो कि वो टेक उस कस्टमर के लिए क्या कर सकता है। कस्टमर को ये नहीं जानना है कि फीचर्स क्या है, कस्टमर को ये नहीं जानना है कि, कि स्पेसिफिकेशंस क्या है, कस्टमर को ये जानना है कि जो आपका प्रोडक्ट या सर्विस है उसके जो फीचर्स या स्पेसिफिकेशंस है उससे उनका क्या बेनिफिट होगा, उनको क्या वैल्यू मिलेगी, उनका कॉस्टिंग कैसे कम होगा, उनको क्या बेनिफिट्स मिलेंगे, सिर्फ और सिर्फ उसमें इंटरेस्ट है।
इन शॉर्ट मेरा आंसर आपको ये है कि ये कभी ना सोचे कि मैं b2b tech sales में नहीं जा सकता या नहीं जा सकती क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस या एक्सपोजर नहीं है। अगर आप sales में जॉब करते हो, b2b sales में नॉन टेक में हो, फिर भी आप जा सकते हो। अगर आपको ये आता है कि आपको पता है कि कस्टमर की नीड्स क्या है, कस्टमर जर्नी क्या है, और आपको अपनी sales process अच्छे से पता है, आपको पता है कि कैसे आपको अपनी Sales Cycle को शॉर्ट करना है, जैसे मैंने आपको बताया अभी, आपको ये सारी Tricks ऑफ द ट्रेड अगर पता है तो टेक हो या नॉन टेक हो, इवेंचुअली आपको सिंप्लिसिटी से कस्टमर को अपना प्रोडक्ट या सर्विस बेचना है। So the answer is very simple, there is no need to know that you are meant for B2B tech sales और नॉट, क्योंकि आप हो। आप अप्लाई करें और कुछ इंटरव्यूज दें और देखें फिर आगे क्या होता है। सो दैट्स अबाउट इट। आज का यही था वीडियो। बताइए आपको कैसा लगा। प्लीज़ प्लीज़ कमेंट करिए, लाइक करिए, शेयर करिए अपने सारे कॉलीग्स और दोस्तों के साथ जहां आपको लगता है b2b sales में अगर वो काम करते हैं या जाना चाहते हैं, और उनको अगर ये वीडियो देख के उनके Burning Questions अगर मैं आंसर कर पाता हूँ तो डेफिनेटली उनके साथ शेयर कीजिए। और मैं देखता हूँ काफ़ी बार लोग मेरे वीडियोस देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। प्लीज़ सब्सक्राइब माई वीडियो, मुझे भी काफ़ी हेल्प मिलेगी और मैं काफ़ी ज़्यादा लोगों को रीच आउट कर पाऊँगा, आपके जैसे जो लोग हैं जिनको ये वीडियो की सख्त ज़रूरत है। आपको मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए मासलामा।